एक वोट से सरकार गिरना स्विकार कर लिया लेकिन पार्टी के आदर्शों से समझोता नहीं किया अपात काल में लोगतंत्र की रक्षा के लिए हमारे कारकरताओं ने कैसे कैसे कश्ट सहे लोगतंत्रिक नहीतिक ताके कैसे कैसे उधारण दिये हमारे देश में राजनितिक स्वार्थ के लिए दलों के तूटने के अनेकों उधारण है लेकिन देशित में लोगतंत्र के लिए दल के विलेगी घटनाएं शायद ही कहीं नजर मिलेगी भारतिय जनसंग ने ये करके दिखाया था जनसंग से लेकर अभी तक ये तप ये तपस्या हमारे कारकरताओं के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है साथिया पिछले साल कोरोना ने पूरे देश के सामने एक अभुत्पुर्व संकट खड़ा कर दिया था तब आप सब अपना सूख दुख भुल कर देश वाज़्चों की सेवा में लगे रहे आपने सेवा ही संगठन का संकल पलिया और उसके लिए आप डटे रहें लगे रहें और लोगों की सेवा करते रहें जो काम आप गाउं गाउं में शहरों में कर रहे थे घर गर पहुंच रहे थे वैसा ही कुछ काम अन्तुदय की प्रेना से भाज़पा की सरकारे चाहे केंद्र हो या राज हो अपना दाई तो निभाती रहें गरीब कल्याण योजना से लेकर बंदे भारत मिशन तक हमारे सेवाफाव को देश ने मैसूस किया है यही नहीं इसी संकटकाल में देश ने नए भारत का खाका खीचा और आत्म निर्भर भारत अभ्यान शुरू किया आज आत्म निर्भर भारत अभ्यान गाओं गरीब का किसान का मद्दूर का दलीत का बंचित का महिलाओं का युवाओं का हर किसी का स्वयम का एक प्रकार से अभ्यान बन गया है आज भाजपासे गाओं गरीब का जुड़ा इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि आज वो पहली बार अंत्योदय को साकार होते देख रहा है 21 सदी में जिन व्याओं ने जन्म लिया है वे आज भारतिय जन्ता पार्टी के साथ है भाजपा की नीतियां भाजपा की प्रयासों के साथ है साथियों गांधी जी कहते थे कि निर्णय और योजनय वो हों जो समाज की आखरी पंक्ति में खड़ी व्यक्ति तक लाब पहुंचाए गांधी जी की उसी मुल भावना को चरितार्थ करने के लिए हमने अथत प्रयास किया है लास माइल डिलिवरी हमारी यां कहा जाता था लेकिन आज देश का सामान ने मानवी लास माइल डिलिवरी को साक्षात अनुभव कर रहा है देश के हर गरीब के पास बैंक अकाउंट हो देश के हर गरीब के पास पक्किश चत हो देश के हर गरीब को सौचाले की सुविधा मिले हर रसोई में गैस कनेक्षन हो हर घर में बिजली कनेक्षन हो हर गरीब को इलाज की सुविधा हो हर गाउं में आप्टिकल फाइबर हो ऐसी अंगिनित बातें जो समाज के आखरी व्यक्ति हो क्या देश का आखरी इलाका हो इसके लिए भाजपा सरकारें चाहिए केंद्रह हो हो या राज में हो हम सब मिल करके दिन राँ आप महनत की है अपने लक्षों को पाकत दिखाया है और इन निर्णवों को इन योजनाओं के शुरू करने के पीछे सबसे बड़ी बज़े यही है कि हम संगठन में रहते हुए भी ऐसे ही कार्य करते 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 आगे बढ़ रहे हैं इसलिए जब सरकार में आते हैं तो और तेज गती से इस दिशा में काम करते हैं हमारी कारशायली है हम किसी से कुछ भी छिनते नहीं है और छिने बिना भी दुसरे के हक्या उसे मिले इसमें जागरुत प्रयास करते हैं हम हर व्यक्ति तक पहुंते हैं उसकी आवशक्ता पर पूरी संवेदन सिल्टा से काम करते हैं सात्यों हमारे देश में अस्सी प्रतिशत से जादा छोटे किसान हैं इन किसानों की संख्या दस करोड से भी अधिक है पहले जो सरकारे रही उनकी प्राप्श्मिक्ताओं में ये छोटे किसान इन छोटे किसानों की जरूतें ये कभी नहीं रही लेकिन बीते वर्सों में हमारी सरकार की क्रुशी से जुड़ी हर योजना के केंदर में छोटे किसान रहें चाहे नएक क्रशी कानून हो पी एम किसान सम्मान नीदी हो किसान उत्पात संगाठन की व्यवस्ता हो फसल बीमा योजना में सुधार करना हो प्राकूरतिक आपदा के समय किसानों को ज्यादा मुआवजा सुनिशित करना हो हर खेत को पानी की योजना हो या फिर यूरिया की नीम कोटी की एचे हर निर्णे का सबसे बड़ा नाप देश के छोटे किसानों को हुआ है साथ्यों बीते वर्षों में हमारी सरकार के हर काम में हर योजना में महिलाओं को प्राक्विक्ता दी गई हैं चाहे तीन तलाक के खिलाब कानून हो गर्बबती महिलाओं को 26 सब्ता की चुट्टी हो घर की रजिष्ट्री में महिलाओं को प्राक्विक्ता देनी की बात हो सब्च्छ भारत मीशन हो उजवला योजना हो मुद्रा योजना के तहद बिना गरंटी रून देना हो रेडी पट्री वालों के लिए पी एम स्वनीदी योजना हो सभी का लाब प्रमुकृप से हमारी देश की महिलाओं को माताओं को बेहनों को मिला है साथियों हमारे देश में सरकारों का मुल्यांकन सरकार की शक्ति का अकलन सरकार के परफान्वनस की बाते ज्यादा तर कौन सरकार कितनी बड़ी गोशना करती रही है